हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Uttar Pradesh state medical faculty का जो, जो अलॉटमेंट लेटर आया हुआ है वो कितनी रैंक तक के बच्चों का आया है और कितनी सीटों पर अलॉटमेंट लेटर जारी किया गया है। क्या सभी सीटों पर अलॉटमेंट लेटर जारी हुआ है या अभी भी सीटें बाकी हैं? इस वीडियो में हम सब कुछ बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक वॉच करना। सेकेंड राउंड कब होगा और उसके बाद भी क्या कोई राउंड होगा, मैं इस वीडियो में सब कुछ बताऊंगा, तो वीडियो लास्ट तक वॉच करना। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी है, उसे ज्वाइन नहीं किया है तो कर लेना। दोस्तों, अभी तक आपने अलॉटमेंट लेटर नहीं देखा है तो आप लोग यहाँ पर जाकर आप लोग अपना अलॉटमेंट लेटर चेक कर सकते हो, आपको आसानी से देखने को मिल जाएगा। मैं आपको बता दूं कि अलॉटमेंट लेटर जो जारी हुआ है वो लगभग जितनी सीटें हैं उन सारी सीटों पर अलॉटमेंट लेटर जारी किया गया है। लगभग सारी सीटों पर, लगभग क्या सारी सीटों पर ही अलॉटमेंट लेटर जारी किया गया है। बट यहाँ पर मैं आपको बता दूं, काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जिनको अलॉट हुआ है और वो छोड़ देंगे। रीज़न ये होगा कि उन्हें अच्छा कोर्स नहीं मिला होगा, उन्हें अच्छा कॉलेज नहीं मिला होगा और बहुत सारे बच्चे अब इस साल नीट का भी फॉर्म डाला होगा और बहुत सारे बच्चों ने अदर अदर कोर्स के लिए फॉर्म डाला होगा, तो वो बच्चे वहाँ पर एडमिशन लेंगे, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी काफ़ी लेट सेशन है। इसलिए अब न्यू सेशन के जो बच्चे होंगे जिन्हें बीएससी नर्सिंग करना होगा या फिर अदर कोर्स करना होगा, उसके भी काफ़ी सारे फॉर्म आने लगे हैं, तो वो बच्चे वहाँ पर भी अप्लाई करेंगे। इससे जो है क्या है कि सीटें सेकेंड राउंड के लिए काफ़ी ज़्यादा वैकेंट हो जाएंगी, खाली हो जाएंगी। अभी सेकेंड राउंड भी होगा, उसके बाद सेकेंड राउंड के बाद भी सीटें बचेंगी, तो मॉपअप राउंड होगा, बस उसके बाद फिर कोई राउंड नहीं होगा। अब हम बात करते हैं कि कितने रैंक तक के बच्चों का सीट अलॉट हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं, आपकी रैंक तो डिपेंड की ही थी, लेकिन उससे ज़्यादा भी डिपेंड किया था कि आपने कौन-कौन से कॉलेज चूज किया है। अब हो सकता है आपने टॉप फाइव कॉलेज चूज किए हों जो कि पूरी तरीके से गवर्नमेंट हो और लगभग सभी बच्चों का टारगेट हो वो कॉलेज और कोर्स भी, जैसे डीएमएलटी कोर्स हो गया। तो अब बहुत सारे बच्चों को डीएमएलटी ही करना था और उनकी रैंक बहुत अच्छी थी, बट उन्हें कोर्स नहीं अलाट हुआ। उसका रीज़न ये है कि उन्होंने ऐसे कॉलेज चूज किए थे जहां पर उनसे टॉप के रैंक के बच्चों को वहां पर सीट अलाट हो गई। तो ये प्रोसेस हो सकता है। तो जो सीट अलाट हुई है वो 1200 रैंक ओबीसी की मैं बात कर रहा हूँ, 1200 रैंक तक और 1000 रैंक तक के जनरल के बच्चों को सीट अलाट हुए और एससी कैटेगरी में भी आप लोग मान के चलिए तेरह सौ, चौदह सौ के आ रैंक तक के बच्चों के अलॉट हुआ है। और जो एसटी कैटेगरी के हैं उनको तो आप मान के चलिए तीन हज़ार से चार हज़ार रैंक तक के बच्चों का कोई ना कोई सीट अलॉट हुआ है। तो इस तरीके से बच्चों को सीट अलॉट हुआ है। तो अभी क्या है कि सेकेंड राउंड के लिए सीटें जो हैं वो काफ़ी वैकेंट हो जाएंगी। आप लोग इसकी टेंशन ना लें कि सारी सीटों पर सीट अलॉट हो गया है तो क्या सेकेंड राउंड में सीटें खाली होंगी, तो बहुत सारी सीटें खाली हो जाएंगी, आप लोग देख लेना, क्योंकि काफ़ी बच्चे छोड़ देंगे। बहुत सारे बच्चों को प्राइवेट मिला होगा और कॉलेज अच्छा होगा वो करेंगे, फ़ीस की भी प्रॉब्लम होगी, हो सकता है छोड़ दें। तो इस तरीके से काफ़ी बच्चे छोड़ेंगे। तो आप लोग अगर कोर्स अलॉट हुआ है तो आप लोग जल्द से जल्द एडमिशन ले लें, क्योंकि टाइम बहुत कम दिया गया है। तो आप लोग एडमिशन ज़रूर ले लें जल्द से जल्द। तो जिन्हें अलॉट नहीं हुआ है वो लोग सेकेंड राउंड का वेट करें, ज़्यादा पैनिक ना हो। और आपको कोई ना कोई कोर्स चाहिए तो सेकेंड राउंड में चॉइस फिलिंग का ऑप्शन आएगा, तो वहाँ पर आप लोग पुनः सारे कॉलेज चूज कर लेना, जिससे कोई ना कोई कॉलेज आपको मिल जाए दोस्तों। तो आप लोग ऐसा कर सकते हो। तो यही कुछ अपडेट था। तो आपको कॉलेज नहीं अलॉट हुआ है तो उसकी आप लोग टेंशन ना लें, क्योंकि आपने जो कॉलेज चूज किए होंगे उन कॉलेज में आपके टॉप के रैंक के बच्चों को सीट मिल गया होगा, इसलिए आपको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है। तो आप लोग सेकेंड राउंड का वेट करें, उसमें आपको ज़रूर मिल सकता है दोस्तों। कोई सवाल है तो कमेंट करें, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।